उन्नीस सौ चौवन से ही पाकिस्तान ने कम्युनिस्ट देशों के खिलाफ संतुलन और समानता रखने के बहाने अमेरिका से म्यूचुअल एड प्रोग्राम के तहत मिले अत्याधुनिक हथियारों के दम पर पाकिस्तान को गलतफहमी हो गई कि वह भारत को आसानी से परास्त कर देगा। पाकिस्तान को उस समय अमेरिका द्वारा बेहतरीन हथियार हासिल हुए, जिसमें Patton tank, long range artillery, अत्याधुनिक रडार, रात को लड़ने की क्षमता रखने वाले सुपरसोनिक स्टार फाइटर, अपने समय की बेहतरीन लड़ाकू विमान एफ एटी सिक्स सेवर्स, जो हवा से हवा में मार कर सकने वाली साइड वाइंडर मिसाइल से लैस थे। इसके मुकाबले भारतीय सेना में हंटर हॉक, भारत में निर्मित वैम्पायर, कैनबरा और फॉलन नेट जैसे बमवर्षक विमान थे। भारत के पास मिग 21 की एक स्क्वाड्रन भी थी, जो उस समय के बेहतरीन फाइटर जेट माने जाते थे। 8 अप्रैल 1965 में पाकिस्तान ने कच्छ में डेजर्ट हॉक की शुरुआत की और कच्छ के बड़े हिस्से पर अपना हक जताया। यह पाकिस्तान द्वारा भारत के खिलाफ रची गई युद्ध की साजिश का पहला हिस्सा था। कच्छ के रण में हुए इस सीमित संघर्ष में पाकिस्तान भारत पर भारी पड़ा। 30 जून 1965 को ब्रिटिश प्रधानमंत्री विल्सन की मध्यस्थता में भारत और पाकिस्तान ने कच्छ के रण में चल रही लड़ाई बंद करने के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए। इस समझौते के तहत भारत को 75 स्क्वायर मील जमीन पाकिस्तान को देनी पड़ी। अपनी इस जीत से उत्साहित पाकिस्तान ने कश्मीर पर कब्जे के लिए ऑपरेशन जिब्राल्टर की शुरुआत की। इस ऑपरेशन का मकसद था हजारों पाकिस्तानी सैनिकों को छापामारों के भेष में कश्मीर में घुसाकर स्थानीय जनता को भारत के खिलाफ विद्रोह के लिए भड़काना। कश्मीर में भारतीय सेना के संचार माध्यमों को और सामरिक रूप से महत्वपूर्ण पुलों और सुरंगों को ध्वस्त कर शेष भारत से संपर्क काटना था। भारतीय वायुसेना ने अपने एम आई फोर हेलीकॉप्टर में मशीन गन फिट करके छापामारों को खदेड़ दिया। ऑपरेशन जिब्राल्टर की विफलता और पाकिस्तान को मिली हार के कारण ही 1965 में भारत पाकिस्तान युद्ध की नींव पड़ी। 1 सितंबर की सुबह 4 बजे छम सेक्टर पर पाकिस्तान ने पूरी तैयारी के साथ भारत पर हमला बोल दिया। इस हमले को पाकिस्तान ने ऑपरेशन ग्रैंड स्लैम नाम दिया। इस ऑपरेशन का उद्देश्य अखनूर पुल को अपने कब्जे में लेकर शेष भारत से संपर्क तोड़ना था। पाकिस्तान ने अपनी 2 आर्म डिवीजन और एफ एटी सिक्स सेवर्स विमानों से छम सेक्टर पर जोरदार हमला कर दिया। इस मुश्किल हालात को देखते हुए सेना अध्यक्ष जे एम चौधरी ने वायुसेना अध्यक्ष अर्जन सिंह से एयर सपोर्ट की मांग की।
रक्षा मंत्री यशवंतराव चौहान से अनुमति मिलने के एक घंटे से भी कम समय में छम सेक्टर के निकट भारतीय एयरबेस पठानकोट से भारतीय वायुसेना के फाइटर बॉम्बर विमानों ने उड़ान भर पाकिस्तानी फौज पर जबरदस्त बमबारी की और आगे बढ़ती पाकिस्तानी फौज को रोक लिया गया। जब हमले का आदेश मिला तब शाम हो चुकी थी। उस समय वैम्पायर विमान पूरी तरह से आर्म्ड और फ्यूल्ड खड़े थे, इसलिए हमले के लिए पहले उन्हें भेजा गया। हमले के लिए वैम्पायर की पहली फॉर्मेशन के एक विमान को एंटी एयरक्राफ्ट गन का एक फायर लगा और पायलट को इजेक्ट करना पड़ा। वैम्पायर की दूसरी फॉर्मेशन के पहुंचने से पहले ही पाकिस्तानी फ्लाइट लेफ्टिनेंट सरफराज के नेतृत्व में चार सेवर्स कॉम्बैक्ट एयर पेट्रोल के लिए पहुंच गए और भारत के दो वैम्पायर को मार गिराया। ऐसी स्थिति में बचकर निकल जाने के बजाय फ्लाइट लेफ्टिनेंट सोंधी और फ्लाइट ऑफिसर्स पाठक सेवर्स को एंगेज करने के लिए मुड़े। सोंधी ने सरफराज के सेवर्स पर फायर किया, लेकिन वे असफल हो गए। उसी वक्त पीछे से आते हुए एक सेवर्स ने पाठक के वैम्पायर को मार गिराया। फ्यूल कम होने की वजह से सोंधी को वापस लौटना पड़ा। इन सब की परवाह किए बगैर वैम्पायर की तीसरी फॉर्मेशन ने लड़ाई के मैदान में जाकर पाकिस्तानी टैंक और बख्तरबंद गाड़ियों पर गोलाबारी शुरू कर दी। अंधेरा हो जाने के बाद भी नंबर तीन और नंबर इकतीस स्क्वाड्रन के मिस्टियर्स ने 16 अटैक सॉर्टीज की, जिसमें आठ सॉर्टीज का नेतृत्व इकतीस स्क्वाड्रन के सीओ विंग कमांडर गुडमैन ने किया। मिस्टियर्स एक अति प्रभावशाली ग्राउंड अटैक विमान था जो भारी मात्रा में हथियार ले जा सकता था। अगले आठ सॉर्टीज में नंबर तीन स्क्वाड्रन के फ्लाइट लेफ्टिनेंट त्रिलोकचंद सिंह और दुर्रा स्वामी ने जमकर हमले किए। इस हमले में पाकिस्तानी बख्तरबंद गाड़ियों और टैंकों को भारी नुकसान पहुंचा। करीब डेढ़ घंटे के अंदर पाकिस्तानी फौज के तेरह टैंक्स, दो भारी तोपें और लगभग बारह व्हीकल्स तबाह कर दिए गए। इससे पाकिस्तानी हमला धीमा पड़ गया। पाकिस्तानी सेवर्स को सबक सिखाने के लिए भारतीय वायुसेना ने एक निपुण और साहसी pilot squadron leader John Green के नेतृत्व में कुछ चुनिंदा पायलटों के साथ तेईस स्क्वाड्रन के फॉलन नेट की एक स्क्वाड्रन पठानकोट लाई गई ताकि ग्राउंड अटैक करने वाले जहाजों को टॉप कवर दिया जा सके और सेवर्स के पायलटों को सबक सिखा सकें, जिन्होंने अपने से पुराने और बहुत कमजोर वैम्पायर विमानों को गिराकर तारीफें बटोरी थी। नेट्स के पायलटों में इस कदर उत्साह और आत्मविश्वास था कि वे बेचैनी से सुबह होने का इंतजार कर रहे थे। इकतीस सितंबर को हमले की योजना के तहत सुबह सात बजे चार मिस्टियर जहाज उड़ान भरकर डेढ़ सौ फुट की ऊंचाई पर अखनूर की तरफ आगे बढ़ने लगे। उनके नीचे 300 फुट की ऊंचाई पर स्क्वाड्रन लीडर जॉनी ग्रीन के नेतृत्व में चार नेट्स उड़ रहे थे और उनके नीचे 300 फुट की ऊंचाई पर स्क्वाड्रन लीडर ट्रेवर किलोर के नेतृत्व में चार नेट्स की दूसरी फॉर्मेशन उड़ान भर रही थी। पाकिस्तानी रडार ने मिस्टियर्स को डिटेक्ट कर लिया। पाकिस्तानी स्टार्स और सेवर्स ने उन्हें रोकने के लिए उड़ान भरी। ये भारतीय वायुसेना की एक चाल थी जिसमें सेवर्स फंस गए, क्योंकि अखनूर पहुंचने के 30 सेकंड पहले ही मिस्टियर्स ने नीचे डाइव की और अपने बेस की तरफ वापस लौट गए। हमारे नेट्स रॉकेट की तरह ऊपर तेजी से बढ़ते हुए 90 सेकंड में 30,000 फुट की ऊंचाई पर पहुंचकर सेवर्स पर झपट पड़े।
सेवर्स बचाव की मुद्रा में आते हुए नेट्स के पीछे आने का प्रयास करने लगे। नेट्स पायलट ट्रेवल किलोर ने राइट साइड से जॉनी ग्रीन की तरफ आते हुए सेवर्स को देखा और ग्रीन को वार्निंग कॉल दी। ग्रीन ने तुरंत डिफेंसिव ब्रेक लगाए और किलोर तुरंत फुर्ती से सेवर्स के पीछे आते हुए गोलियों की बौछार कर दी। सेवर्स में आग लग गई और वो क्षतिग्रस्त हो गया। स्क्वाड्रन लीडर ट्रेवल किलोर सेवर्स को मार गिराने वाले पहले पायलट बने, जिनके लिए उन्हें वीर चक्र से सम्मानित किया गया। हमारे मिस्टीरियस जहाज लगातार छम सेक्टर पर पाकिस्तानी फौज पर हमला कर रहे थे। इनको टॉप कवर देने वाले नेट के पायलट्स ने हमारी फौज पर हमला करते हुए सेवर्स को देखा तो उनकी तरफ झपटे। सेवर्स ने बच निकलने की कोशिश की। फ्लाइट लेफ्टिनेंट पठारिया ने एक सेवर्स को अखनूर पुल की तरफ जाते हुए देखा तो उसके पीछे लग गए। लो लेवल डॉग फाइट में पठारिया ने बड़ी होशियारी से सेवर्स को मार गिराया। यह नेट्स का दूसरा शिकार था। पठारिया को इसके लिए वीर चक्र से सम्मानित किया गया। अब सेवर्स के पायलट फुर्तीले नेट से घबराने लगे थे और उनके साथ भिड़ना नहीं चाहते थे। नेट्स के टॉप कवर देने की वजह से ग्राउंड अटैक अब कामयाब और घातक होने लगे थे। भारतीय नेट्स की बेहतर फ्लाइंग स्किल के सामने पाकिस्तानी सेवर्स बेबस नजर आ रहे थे। अब पाकिस्तानी पायलट भारतीय विमानों से सीधी भिड़ंत से बचने लगे थे। तो दोस्तों, हम अपने नेक्स्ट एपिसोड में इस तरह की रोचक जानकारियां लाते रहेंगे। देखते रहिए Defence Now. वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। जय हिंद।